हमारे देश के भ्रस्टाचारियों को ऐसा लग रहा है कि उन्होंने आजाद आवाजों पो पुचल दिया है लेकिन आजाद आवाजे कैद नहीं होती है यह हिंदुस्तान की आवाज हिंदुस्तान में कहीं से कहीं पे हिंदुस्तान मेरे सामने आप 181 में फोन करिए आप करिए अपने मुबाइल से हैजर आप बात करना कि आपका सोचाले चोरी हो गया है अभी आए गाए और कोई मगभूला तो आप क्या खुले में सोच के लिए जाती है अर्दी आपके हिसाब से भारत देश कुले में सोच से मुक्त हो चुका है सुईक्रित भी हो चुका है उसका पैसा भी निकाला जा चुका है तो मैडम नोट करिए मैं आपको बता रहा हूँ क्या है ये लोग बहुत पड़े लिखे नहीं है ठीक है क्या 1901 में सामोक समस्याएं जो होती है सामाजिक समस्याएं उनकी सिकायत दर्ज नहीं की जाती क्या ठीक मैडम इनकी समस्या का निराकरण कब तक हो जाएगा और आप जैसी माताएं हैं जो खुले में सौच के लिए जाती हैं बहुत सर्मनाक बात है क्या बोलते हैं सर्पंच सर्पंच आप फुनी बात कह देते हैं कि हमारा इसमें कोई रॉल नहीं है आप ये कोशिस करिए कि खुद लरना सीखी अपने से है कि यहां पर लगभग पचास लोगी गठे हैं और मुश्किल से हमें एक मुबाइल मिला है इन लोगों के बीच में और वो मुबाइल भी बटन वाला मुबाइल है इस गाओं का अस्तर इतना नीचे है कि हम बोल सकते हैं कि यह लगभग 15 साही 20 साल पीछे चल रहे हैं देश के बाकी हिसों के विकास से अगर हम इनकी तुलना करें तो इनके पास मुबाइल तक नहीं है और सरकारे मुबाइल में ही पता नहीं कितनी योजनाओं का लाफ देती हैं ग्राम पंचायद दरपड हो गया जिसमें ग्रामीर अपने गाउं में क्या विकास योजना चल रही है कहां पे सड़क बनी कितनी लागत आई उस सड़क में क्या सामागरी लगाई गई काउन ठेकेदार था किसको किस योजना का लाफ मिल रहा है वो सारी जानकारी होती है और नहीं मिल रहा है जिसके लिए लडाई लड़े सरकार को कहीं में कहीं लोगों की तरफ ध्यान देना शाहिए और कुछ सरकारी जन प्रतिनी थी जिनकी जिम्मेदारी है कि ग्राम पंचायतों के विकास कारियों की समीक्षा करें किसको क्या मिल रहा है उसकी समीक्षा करे पर लेह Andre ईक अगर इनको इंका हक मिल रहा है तो उसको दिलवाए और जो नहीं दे रहें जो चोरी कर रहें जो घृआ का मार रहें उनको द बरखास्त करें उनके खिलाब कारिवाही करे differ आप लोगों के पास मोबाइल है किसके पास मोबाइल है किसके पास मोबाइल है जिसको सोचाले नहीं मिला है तो आप क्या खुले में सोच के लिए जाती है अर्दी हम कोशिश कर रहे हैं 181 में फोन करने के लिए और जो समस्या हम 181 में सुनाने वाले हैं वो किसी एक विशेश व्यक्ति की समस्या नहीं एक सामाजिक समस्या इस गाउं की और देखते हैं 181 से हमें क्या उत्तर मिलता है और क्या कारिवाही होती है अभी गाउवालों ने डूड़ने की कोशिस की कि इस गाउव में टच स्क्रीन मोबाइल किसके पास है और किसमत से एक टच स्क्रीन मोबाइल मिल गया इस गाउव में और हब इसी से फोन करने की कोशिस करेंगे 181 में यह आप देख सकते हैं एक्सोचासी में डाइल कर रहा हूं एक्सोचासी में लोकेशन भी जाती है कि कहां से फोन आ रहा है नमस्कार मैं भावरी गाउं से बोल रहा हूं तेंदू खेडा तहसील में आता है यह समस्या यह है कि एक माता जी है हमारी और इस गाउं में किसी को भी साउचालय का लाव नहीं मिला है तो आप लोग इस चीज़ से अवगत हैं कि नहीं अवगत हैं क्या चीज़ अगर सौचालय नहीं हुआ और यह गरीब लोग है सौचालय का लाव इनको मिला नहीं है और आपके हिसाब से भारत देश खुले में सौच से मुक्त हो चुका है यह बात करिए अम्मा जी से हालो जी का यह हां से माता जी हम गरीब आदमी के कोई ते बेवास्ता नहीं नहीं सो पता ना जाओंगी मैं आपको कि जो आप सौचालय की बात कर रही है उसके लिए आपको ग्राम पंच्चाहट में आविदन देना होता है नहीं सारेते कोई नंयागत आते आप रिप दिया है नहीं ब्सक्रेस्चाहत्ति नहीं नहीं है tokens में ने पुटीस लाटेस्यार रुक्त service करवको फिर नहीं खिर नदुम्हकित आंटेया से ॉसको लिए पहले ओधिरिए दिया है चलो आजेक्ट दियाए अश्य इन सबने आवेदन दे दिया है और गाउं में एक भी सरकारी संचाले नहीं मिला है और सब गरीब है सव डेड़ सो रुपए कमाने वाले गरीब है हाँ यह लोग हमेशा ग्राम पंचायत से संपर करते हैं और वो लोग बोलते हैं कि हमने आपका लिस्ट में नाम जोड़ दिया है अभी तक आया नहीं है पैसा लिस्ट आ चुकी है किसी को मिला नहीं और इनके नाम से ऐसा लगता है कि संचाले स्विक्रित भी हो चुका है उसका पैसा भी निकाला जा चुका है और मैं आपसे यह रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ग्राम पंचायत सरपंच को फोन करिए और उनसे पूछिए कि आपके ग्राम पंचायत में किसी भी गरीब को सरकारी संचाले का लाब क्यों नहीं मिला सरपंच का क्या नाम है सरपंच का क्या नाम है यह रएंगा सबाइब असर भाषट में सब्सक्राइब एब ढ़िए और मैडम इडर मैंड़ में ए गराम पंचायत कुछ पर ट्याम पर को टानी त्याम पर के जी मैडम कर चाहिए ना शक्कर मिलती है ना नमक मिलता है कि कई बार इनको राशन कम मिलता है बोल देते हैं इस बार खतम हो गया अगली बार मिलेगा और वह अगली बार कभी नहीं आता राचन काण आप लोग सुन रहें जो कि भूल रहीं हैं यह बोल रहीं है कि आपका राषन कार्ड और कहां पर आपका राषन जहां समे भूलता है वहीं कोटे का जगह है और क्या नाम का दुकान का नाम वो सारी डिटेल में के विनाला कीमट कर लिए तो मैडम नोट करिए मैं आपको बता रहा हूँ क्या है ये लोग बहुत पढ़े लिखे नहीं है ठीक है ये एक सामाजिक समस्या है आप किसी डेक्टि के नाम से आपका नाम बताईए इनके नाम से नोट कर लिए बुद्धी बाई आपका क्या नाम है और यहां पे करीब सौ लोग है और सबको नहीं मतलब सबकी समस्या वही है जानकारी ले लिजी आप बुद्धी बाई अभी है आपके पस मैडब हम को कुछ देरवाद फोन करते हैं आप ग्राम पंचयाथ का नामनोट कर लीजी और एक बार फोन करिए आपके ग्राम पंचयाथ में यह समस्या है अच्छा अच्छा दूसरी चीज यह जानकारी चाहिए थी मुझे कि सामाजिक समस्या उनकी सिकायत दर्ज नहीं की जाती क्या अगर सब लोग अलग कमप्लेंट दर्ज करवा सकते हैं प्राबलम मेडम यह है कि यहां पर सब के पास मुबाइल नहीं है यह बहुत मुश्किल से हमें एक मुबाइल मिला है इस ग्राम पर जायत अच्छा एक मुबाइल से पूरा गाउं समस्या दर्ज करवा सकता है न ठीक है तो यह पहली चीज़ तो आप बहुरी देवी का समस्या नोट कर लीजे इनको संचाला नहीं मिला है इनके साथ बाकी लोगों का भी है वो लोग आपको एक एक करके काल करके नाम के साथ में सा लुए तर जोगी ठीक है जी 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 एक या नाम बता दिजी आपका नाम चाल सब्सक्राइब का नाम बताईए और कोई नंबर है जिससे संपर किया जा सके आप इसी में करिएगा यह जीला लगता है नमो विकास गंड टेंदू खोड़ा है तेंदू खेड़ा और ग्राम है भौरी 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 ठीक है मैडम इनकी समस्या का निराकरण कब तक हो जाएगा आप अबी कंपेंड टारी से लाइन पर एगा हाँ जरूर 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 लाइन में है पर पंच का नाम बताईए सरपंच का नाम बताईए असुग भाई असुग भाई सचीव का क्या नाम है और जोन अर्जून अर्जून ढाग और अर्जून ढाग और अप्ट वो इनको याद नहीं है कब दिये थे कितने समय हो गया फिर भी हो गया कितने साल हो गए संचाले के लिए आवेदन दिये तीन-चार साल बता रही है तो उसके बाद नहीं दिया आवेदन नहीं साल तो निवेदन रहे से च्छे महीने में निरस्त क्यों हो जाता है को जानकारी अगर आप लोगों को मैं अब बता रहा हूं तरीका अगर आप लोगों के पास एक ही मुबाइल है या कुछ ही मुबाइल है तो सब लोग एक-एक करके अपना राशन कार्ट समख राइडी लेके और एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-एक-ए तो कोई और नहीं उसको बंद करवा सकता तो जैसे आपके नाम से हो गया है ना आप एक आवेदन दे दीजिए आपके गाउं में पढ़े लिखे कौन हैं तो जो पढ़े लिखे लड़के हैं उनको आप थोड़ा सा उनसे मदद लीजिए और उनको बोलिए कि सब के नाम से ए रख लीजिए और हम फिर से कभी आज दस दिन बाद आएंगे उससे पहले आप लोग ये काम कर लीजिए ताकि सब को सोचाले का लाफ मिल जाए और आप जैसी माताएं हैं जो खुले में सोच के लिए जाती हैं बहत सर्मनाक बात है हम सब के लिए इस देश के लिए बहत सर समस्या से निजात मिल जाए एक बार सोचाले मिल जाए तो फिर उसके बाद आप लोग आवास के लिए लड़ी है ठीक है ना चलिए हमने इनकी तरफ से 181 में सिकायत दर्ज करवा दी है जितने भी लोग हैं इनमें से किसी को भी सोचाला ये उजना का लाफ नहीं मिला है आप लोग लिख के आवेदन देना है ना लिखित में एक टाइप करवा लेना और नाम उपर सबका अलग-अलग करवा लेना एक ही करवा लेना ठीक है और नहीं होता है तो हम आपको आपको हम अपना नंबर दे के जा रहे हैं आप उस नंबर में फोन करना और हमें बताना कि आपको नहीं मिला है तो आवेदन हम आपकी तरफ से टाइप करके लाएंगे और आपके साथ चलके आपके ग्राम पंचायत में वो आवेदन जमा करवा देंगे पर कोशिस करिए कि कि आप लोग खुद से लड़िये हैनाrast जैसे हम लोग क्या है कि ऐसे ही आगए और पता चला कि आप लोगों को संचाले योजना अवाश योजना का लाव नहीं मिला है या यूक्र हैं कि सरकारी योजना का और आप लोगों को नहीं मिल रहा है तो इसलिए हम लोग आए अरे ये पत्ते क्या रेट खरीते हैं आप लोग किते रुपए का पत्ता आता है एक हजार बीडी बनाने की निलगवक्त बता है और कि ठेकेदार दे के जाता है